कैसे हैं आप लोग आशाखरती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे आज हम अपने इस वीडियो में अपनी सेक्टर आर्ट देखते हैं इसे चैप्टर आर्ट नया असलेबस जो है उसी के अकॉर्डिंग में इसको चैप्टर नंबर दे रहे हो वैसे आपकी NCRT की बुक में यह नियोजित विकास की राजनीती चैप्टर थ्री है और उसी का अंश जो है उसको अब सेकिंड बुक का हम इसको आप सेकिंड चैप्टर कहेंगे सेकिंड बुक का ठीक है बच्चों पहला चैप्टर जो हमने पढ़ा रास डेवल्लप्मेंट अर्थात नियोजित विकास क्योंकि आप लोगों ने देखा बच्चों हमने पहले चैप्टर में देखा था कि रास्ट निर्मान की तीन प्रमुख चुनौतिया थी पहली चुनौती थी भारत को अखंड रखने की चुनौती यानि भारत को एक करने की क्योंकि अभी अभी हम विभाजन की तरास्थी से गुजरे थे, ऐसे में हमारे लिए जरूरी था कि सबसे पहले हम कैसे एक भारत का निर्मान कर सके, हम कैसे एक ऐसे भारत का निर्मान कर सके, जो कि जिसको कोई तोड़ ना सके, जिस पे विभाजन कारी शक्तियों का कोई प् को समानता स्वातरता सारे अधिकार प्राप्त हो सके एक उस भारत का सपना जो हमारे नेताओं ने देखा था वो पूरा कर सके और उसके लिए एक तीसरी सबसे बड़ी चुनोती थी development विकास करना क्योंकि हमारा देश एक पिछड़ा हुआ देश था ऐसी क्षित था गरीब था और ऐसे हालातों में था जहां पर उपर आगे वाली दो चुनोतियां उसको उनका सामना हम कप कर सकते थे जब हमारा देश developed होता विक्सित होता और विकास कैसे होता कि विकास जन ज देखते हैं जो हमसे आगे हैं जो हमसे पीछे हैं तो हमें ये बात समझ में आती है कि विकास तो होता है किसी भी समाज में development होता है परन्तों वो विकास देश के और उस समाज के हर व्यक्ति तक नहीं पहुँच पाता समाज का एक वर्ग हमेशा पिछड़ा हुआ रह जाता है ठीक है तो हमारे देश में जो हमारे देश के निर्माता थे उन्होंने यही सोचा था कि जो development हो वो देश के हर व्यक्ति तक पहुँचे तो वो development कैसे हो plan development हो योजना बना कर किया जाए planning कर के किया जाए और उसके लिए आपका जो ये chapter है उसमें बहुत सारे चीजे दीव भी था कि किस तरीके से planning की गई पंच वर्षे योजनाओं की शुरुआत की गई और एक योजना आयोग का गठन किया गया वो योजना आयोग का काम था पांच साल की योजनाए बनाना और उन्हें क्रियानवित करना परन्तु आपका जो इस साल cbse का ये chapter है इसमें केवल दो ही महत्वपुन content दिये वे हैं वो है National Development Council यानि रास्ट्य विकास परिशद और नीती आयोग तो आज हम अपने इस वीडियो के अंदर इन्हीं दो संस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे के इनके स्थापना कैसे हुई इनके स्थापना के उद्देशे क्या थे ये कैसे का प्रकारे करती हैं और अब इनका स्वरूप जो निकल कर आ रहा है वो किस प्रकार का है तो हम सबसे पहले देखते हैं बच्चों रास्ट्य विकास परिशद ये देखिए National Development Council ये इसका एक लोगो भी यहाँ पर दिया हुआ है अब देखिए कि ये National Development Council क्या कर रहे थी NSC आयोग की भाती रास्ट्य विकास परिशद भी एक समीधाने तर निकाय है समीधाने तर निकाय का मतलब क्या होता है कि जिस संस्था का उलेक समीधान में नहीं आया बाद में सरकारों के द्वारा उसका गठन किया गया है तो ये समीधाने तर है यानि समीधान में इसका अब इसका गठन क्यों हुआ मुख्य रूप से आर्थिक नियोजन हेतु राज्य एवं योजना आयोग के बीच वातावरन बनाने के लिए किया गया अब देखिए एक चीज थी कि भारत क्या है भारत एक संग है आप लोग 11 में पढ़कर आएं यहां पर बहुत सारे राज्य हैं उन राज्यों और केंद्र के बीच संतुलन बनाने के लिए उनको केंद्र की योजनाओं को राज्य तक पहुचाने के लिए राज्य की मांगों को केंद्र तक पहुचाने के लिए ये एक संगठन बनाया गया अब इसकी स्थापना कब हुई 6 अगस्त 1952 को रास्टे व कास परिशन सहकारी संगवाद का सर्वोत्तम उधारन माना जाता है इसके अध्यक्ष कौन होते हैं प्रधान मंत्री सभी राज्यों के मुख्य मंत्री और योजना आयोक के सदस्य केंडशाशित प्रशाश्चक मंत्री मंडल और उसके सदस्य ठीक है इसको आगे हम more details से देख भारत का प्रधान मंत्री होता है वो इसका अध्यक्ष होता है फिर मंत्री मंडल इस तर बहुँ केंद्रिय मंत्री इनको कब शामिल किया वर्स केुट के मेंबर होते हैं सबी संग शाशित राज्यों के संग शाशित यानि केंद्र शाशित Union territory जो हमारी 8 Union territory है उनके मुख्यमंत्री या प्रशाशक भी इसके साधस्य होते हैं अब देखते हम इसका उदेश्य, राश्य विकास परिशत के उदेश्य – Objective of National Development Council राश्य विकास परिशत की स्थापना के मुख्य उदेश्य थे, राश्य विकास परिशत का पहला उदेश्य था योजना को कारे रूप देने में राज्यो का सहयोग पराप्त करना ये बात अभी अभी मैंने आपको clear की थी कि राज्यों का सहयोग सबसे main जरूरी है कि योजना तो बना दीकेंदर ने पर उसको उसमें जब तक राज्ये involved नहीं होंगे राज्ये अपनी मदद नहीं करेंगे तब तक उस योजना का क्रियानवयन मुश्किल हो जाएगा फिर योजना और योजनाओं के समर्थन में रास्ट के प्रेयासों और संसाधनों को सूदृता और गती शीलता प्रतान करना सभी महतुपुण छेत्रों में समान आर्थिक नीतियों को बढ़ावा देना यानि फिल्ड डिसाइड करना, छेत्र डिसाइड करना कि योजना बनेगी कौन सी एरिय में काम होगा क्रशी के छेत्र में होगा, उद्योगों के छेत्र में होगा कि अब इस बार इना infrastructure में development होगा, इस बार व्यापार को तरक्की देनी है, अमें लगू कुती रुद्योग धंदों को तरक्की देनी है, तो field decide करेंगे, योजना आयोग decide करेगा कि किस छेतर में विकास की ज़्यादा जरूरत है, देश के सभी भागों में त्वरित, त्वरि हो गया कही पर कुछ भी नहीं हुआ, तो यह संतुलन देखना किसका काम होगा, रास्टी विकास परिशत का, फिर इसके में कारे क्या है, अब यह जो उद्देश हैं, इनकी पूर्ती करने के लिए क्या होगा, 1952 के प्रस्ताओं के द्वारा रास्टी विकास परिशत को कई कारे सोपे गए थे, और इन कार्यों को वर्ष 1967 में प्रशासनिक सुधार आयोग की अनुशंशा के आधार पर इनको संशोदित भी किया गया और पूने परिभाशित किया गया, तो संशोदित कार्यों की सूची क्या है, रास्टी योजना की तैयारी के लिए माग निर्दे आने के उपाय देना, यानि कोई योजना तो है पर उसके लिए resources कहां से आएंगे, कौन से resources होंगे और उनको कैसे बढ़ाया जा सकता है, ये सब देखना, रास्टी विकास को प्रभावित करने वाले सामाजिक और आर्थिक महत्व के विश्यों पर विचार करना, यानि development हो कर रहे हैं, हमनी जो सोचा था हम कर रहे हैं, परन्तु उसका आकलन भी तो करना पड़ेगा, कि जो हम कर रहे हैं, उसका impact क्या आ रहा है, उससे वास्ता में विकास हो रहा है, कुछ और गडबर तो नहीं हो रही है, तो ये सब समीक्षाएं करना भी काम है उसका, रास्टी योजना के निर्धारित उद्देशों और लक्षों की प्राप्ति के उपाय सुझाना, यानि अगर कोई development नहीं हो पा रहा है, तो वो कैसे होगा, उसको हम कैसे प्राप्ट करेंगे, ठीक है, लक्ष जो हमने निर्धारित किये, योजना आयोग द्वारा तैयार, पंच वर संसद के स्विक्रती के बाद इसे अधिकारिक योजना माना जाता है, और भारत के राजपत्र में ये प्रकाशित होती है, इसलिए सामाजिक और आर्थिक विकास से संबंदित, नीतिगत विश्यों के लिए रास्टे विकास परिशत संसद के बाद सर्वच निकाय है, जो इन विश्यों से संबंदित नीती निर्धायत करने के लिए जिम्मेदार है। अगर इसने कोई प्रस्ताव रखा तो वो मानना जाएगा संसद के द्वारा या सरकारों के द्वारा जरूरी नहीं है। नियोजन के छित्र में उसकी नीतियों तथा कारे योजनाओं के संदर्भ में तालमेल बनाए रखना तथा उनके बीच एक सेतु के रूप में कारे करना यह पुल के रूप में। योजना बना रहा है और राज्ये हैं। उन राज्यों और योजनाओं के बीच में एक पुल बना के काम करेगा। इसके आतरिक्त परीशद ने रास्ट्रिय महत्व के विश्यों उपर केंदर राज्ये के बीच विचार विमर्श हेतु एक मंच तथा संगिय राज्वनितिक प्रणाली में केंदर और राज्ये के बीच जिमेदारियों के बटवारे के एक तंत्र का भी काम किया। यानि इसने क्या देखा कि इसने ये देखा कि केंद्र और राज्य जो है उनके बीच में अब जिसे योजना बन गई तो आप लोग अगर न्यूस पेपर अगर पढ़ते हो एक सिंपल की सड़क का निर्मान करना होता है तो उसके उपर केंद्र राज्य में लडाई हो जाती ह अगर आप न्यूस पेपर पढ़ते होगे तो आपको पता चलेगा कुछ ऐसे एरिया आते हैं तो आपर सड़क कभी बनती नहीं है क्योंकि आप देखोगे ना कभी आपने देखा होगा पूछा होगे यह इतनी इंपॉर्टेंट रोड है इसके उपर सड़क क्यों नहीं ब आती है तो एक जब बड़ी योजना बनानी हो तो उसमें तो आपस में आना है कि हमारे रिसोर्से यूज होंगे फाइदा किसको होगा तो राज्यों के और केंद्र के बीच तरनातनी होना स्वभाविक है तो इस जो लड़ाई है उसको दूर करने का काम यानि जिसके रिसो बन कर ये सामने खड़ा रहा हमीशा और इसमें सफल भी हुआ इसके अतरिक्त परिशद की कारे परणाली के संबंद में दो भिन भिन मत व्यक्त और किये गए एक और इसे सूपर केबिनेट इसलिए कहा गया कि इसकी सरचना व्यापक और शक्तिशाली है तता इसकी अनुश राज्यों के उपर पर फिर भी एक इंटरनेशनल और इसको मिला हुआ है इसलिए राज्यों के उपर एक नैतिक दबाव हो जाता है इसे स्विकार करने का दूसरी और इसे केंद्र सरकार द्वारा दिये गए नेनेओं का महज एक रबर स्टेंप करार दिया गया यानि किसी इसको सूपर केबिनेट माना और किसी ने क्या का ये एक रवर्ज टैम्प है केवल केंद्र सारे फैसले लेता है ऐसा मात्र केंद्रों राज्यों में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार और शाषन का लंबी अवदी से बने रहने के कारण रहा यानि एक ही जब घल की सरकार भव के कारण राश्टे विकास परिशद अपने संगे चरितर की प्राप्ति तेजी से करती दिख रही है और इस प्रकार राश्टे योजना की तैयारी में राज्यों के हित को और अधिक ध्यान में रखा जा रहा है तो अब तो राज्यों का हित और ज्यादा ध्यान में रख आयोग जिसकी स्थापना किसके जगे पर हुई योजना आयोग की जगे पर देखिए स्वाधिन्ता के बाद हमारे देश ने ततकालिन सोवियत संग के समाजवादी शाशन की सरचना को अपनाया जिसमें योजनाय बनाकर काम किया जाता था पंच वर्षिय तथा एक वर्षिय योजनाय काफी लंबे समय तक देश में चलती रही योजनाय आयोग ने नियोजन इकाई के रूप में दशको तफ़ योजनाय बनाने के काम को अनजाम दिया लेकिन केंडर में सत्ता परिवर्तन होने के बाद एक जनवरी 2015 को योजनायोग की भावना को केंद्र में रखते हुए अधिक्तम शाषन नियुनतम सरकार के द्रश्टी कौन की परिकल्पना को इस्थान दिया गया ठीक है अब देखिए इसकी प्रशाषनिक सरचना क्या है नीती आयोग के मेंबर और सदसे कौन कौन होगे तो इसका अध्यक्ष कौन होता है प्रधान मंत्री योजना आयोग का अध्यक्ष भी प्रधान मंत्री हुआ करते थे और उपाध्यक्ष प्रधान मंत्री द्वारा नियुक् मुख्य मंत्रियों और उप्राज्य पालों की बैठकी अध्यक्षता करता है। प्रधान मंत्रि द्वारा नामित विभिन छेत्रों के विशेशग्यों को आमंत्रित किया जाता है इसकी बैठकों में। ठीक है। इसको नीती आयोग के Think Tank की भाति कारे करता है। Think Tank यानि सोचने का काम कि क्या देश के लिए करना जरूरी है। नीती आयोग ने तीन दस्तावेज जारी किये हैं। जिसमें तीन वर्षिय कारे एजेंडा, साथ वर्षिय मध्यमवधी की रण नीती का दस्तावेच और पंदरा वर्षिय लक्षे दस्तावेच शामिल है यानि ये इस तरीके के रिपोर्स नीती आयोग देता है जैसे अभी आपने एक देखा होगा एक पॉलिसी जो हमारी नई शिक्षा नीती आयोग के अंडर में ही आई है यानि शिक्षा का जो human resource हमारा जो मंत्राले है उसने नीती आयोग के साथ मिलकर नई शिक्षा नीती का बनाने का काम किया है पिर देखिए अब इसके उद्देश के आये नीती आयोग के यह मानते हुए कि मजबूत राज्य ही एक मजबूत रास्ट्र बनाता है संगिय सेभागिता की भावना को बढ़ाने के लिए राज्यों को निरंतर सरचित समर्थन तंत्र के माध्यम से सहयोग प्रदान करना है ग्रामी ने स्तर परविश्वरस्तरिय योजनाय बनाने के लिए तंतर विक्सित करना और सरकार के उचिस्तरों तक इसे उत्रोतर विक्सित करना है रास्ट्य सुरक्षा के हितों में आर्थिक रननीती और नीतियां शामिल की गई है समाज के उन वर्गों पर विशेश ध्यान देना है जो आर्थिक प्रगती से पर्यापत रूप से लाभानवित नहीं हुए है अभी तक प्रमुख हितधार को रास्ट्रिय और अंतरास्ट्रिय थिंक टैंक जैसे शैक्षिक और नीती अनुसंधान सलस्थानों के बीच भागीदारी को प्रोचसाहित करना है तो सारी जो भारत के लिए आर्थिक, सामाजिक, शैक्षिक सब तरह की नीतियों बनाने का काम जो है वो नीतियायों के पास दिया गया है रास्ट्रिय और अंतरास्ट्रे विशेशग्यों, चिकित सकों तथा अन्य भागीदारों के सहयोग से ग्यान, नवाचार और उद्यम शीलता की सहायता प्रणाली बनाना विकास एजेंडों के कार्यानवयन में तेजी लाने के लिए अंतर छेत्रिय और अंतर विभाग्ये मुद्धों के समाधान हितु एक मंच प्रदान करना राज्यों को कला संसाधन केंदर के रूप में स्थापित करने, शाशन परशोद का केंदर बनाने एवं सतत और नियाय संगत विकास में सर्वोत्तम तरीके अपनाने तहता विभिन हित धार को तक उनको पहुचाने का काम नीती आयोग का होगा अब देखों यहाँ पर एक प्रश्न बन जाता है बच्चों के योजना आयोग को बहटा कर नीती आयोग बनाया गया तो दोनों में अंतर क्या है एक यह प्रश्न आ जाता है और आ सकता है आप लोगों के इसलिए मैंने आपर यह टेबल बना कर आप लोगों को इसमें दिया है यह पूरा एक बड़ा प्रश्न बनता है आपका छे नंबर का कि नीती आयोग और योजना आयोग में क्या अंतर ह तो आप इसको कौपी में जरूर नोट करेंगे नीती आयोग एक सहलाकार ठिंक टैंक के रूप में कारे करता है जबकि योजना आयोग इसने एक समयधानिक निकाय के रूप में कारे किया जबकि इसको ऐसा दर्जा नहीं मिला हुआ था यह सदसों की व्यापक विशेशग्यता पर बल देता है यह सीमित विशेशग्यता पर निर्भर करता था यह सरकारी संगवाद की भावना पर कारे करता है क्योंकि यह राज्यों की समान भागिदारी सुनिश्चित करता है इसकी वार्षिक योजना बैटकों में राज्यों की भागिदारी बहुत कम रहती थी नीती आयोग प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त सचीवों को CEO की रूप में जाना जाता है और योजना आयोग में सचीवों को सामाने प्रक्रिया के माध्यम से नियुक्त किया जाता था नीती आयोग बोटम अप अप्रोच से काम करता है बोटम अप अप्रोच क्या होती है यानि विकास नीचे से उपर होगा और योजना आयोग टॉप डाउन अप्रोच पर कार्य करता था यानि उपर से चल कर नीचे आता था विकास नीती आयोग नीतियां लागू करने का इसको आधिकार नहीं है योजना आयोग राजियों के लिए नीतिया बनाता था और स्वीकृत प्रयोजियों के लिए धन आवंटित भी करता था जबकि नीतिया आयोग को धन आवंटित करने की शक्तिया नहीं है यह वित्य मंत्री के पास नहीं ही थे योजना आयोग मंत्राले और राज्य सरकारों को धन आविंटित करने की शक्तियां योजना आयोग को प्राप्त थी तो ये आपने नीती आयोग और रास्ट्री विकास परिशत किस प्रकार काम करती है क्या-क्या उनके उद्देश यह हैं, क्या-क्या काम है, यह आपने यहाँ पर देखा, ठीक है, और इस चैप्टर के अंदर आपके यही दो पॉइंट CBSE के नए सलेबस के अकोर्डिंग दिये गए हैं, ठीक है बच्चों, अगला जो हमारा वीडियो होगा, उसमें हम नेक्स चैप्टर foreign policy का शुरू करेंगे, तो आपका यह वीडियो देखने के लिए thank you, घर पे रहिए और सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान रखिए